ये पहली बार ऐसा है जबकि ईश्वर के अवतार का कैमरा द्वारा फोटोग्राफ लिया गया हो, क्योंकि 19वीं शताब्दी के पहले यह कैमरे का आविष्कार हो गया, जिसके कारण हमको भगवान श्री रामकृष्ण देव के कुल पाँच फोटोग्राफ हमको मिले, जिसमें से एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर की हमने विस्तार से चर्चा की और ये कहा कि चौथे पाँचवें नंबर के फोटोग्राफ को सामान्यतः जनरल लोगों को दिखाया नहीं जा, सामान्य जनता को दिखाया नहीं जाता है, उनके भावनाओं की को सम्मान देते हुए। एक और फोटो लिया था रामचंद्र दत्त ने भगवान श्री रामकृष्ण देव का, पर श्री रामकृष्ण देव ने देखकर कहा, अरे क्या मैं इतना गुस्से में आता हूँ क्या? तो रामचंद्र दत्त समझ गए कि उनको यह फोटो अच्छा नहीं लगा, इसलिए बाद में वो उन्होंने गंगा में विसर्जित कर दिया फोटो और उसका नेगेटिव, इसलिए उसका कोई रिकॉर्ड नहीं है। तो रिकॉर्ड में हमारे पास अभी तक जो है, अभी लेटेस्ट फाइंडिंग के अनुसार ये पाँच फोटोग्राफ उपलब्ध हैं श्री रामकृष्ण देव के, जो कैमरे द्वारा लिए गए हैं। अब बाकी जितने फोटोग्राफ आप देखते हैं वो या तो पेंटिंग है या फिल्म बनाई गई थी बहुत पहले, बिल बंगाला में फिल्म बनाई गई थी, सब फीचर फिल्म बनाई गई थी, उसका कोई सीन आप लोग को भेज देते हैं कोई लोग, और ये इस प्रकार से फॉरवर्ड फॉरवर्ड करते करते ये सब लोग ऐसा सोचते हैं कि हाँ मथुर बाबू के साथ श्री रामकृष्ण का भी फोटो लिया गया होगा। ये मथुर बाबू <laughs> वो तो जिसने रोल किया उसका फोटो है, और श्री रामकृष्ण जिसने वो कन्हैयालाल बैनर, कन्हई बनर्जी जिसने रोल किया श्री रामकृष्ण उसका फोटो है। तो जो भी होगा हम लोग को बहुत सावधान होना पड़े चाहिए। Authenticity is the special feature of Ramakrishna Mission. Miracle mongering to be avoided, that is first feature, कि जहाँ चमत्कार वगैरह का ये सब बातों से दूर रहते हैं। और दूसरी बात है कि ये ऑथेंटिसिटी बहुत आवश्यक है। कुछ भी गप गोले चला देना ये ठीक नहीं है। कोई भी बात है तो उसको पूरी तरह, पूरी तरह से वेरिफिकेशन करने के बाद ही उसको हमें अपलोड करना चाहिए या फॉरवर्ड करना चाहिए। हमसे भी कभी गलती होती है तो फिर हम तुरंत उसको सुधार लेते हैं कि भाई नहीं, हमसे गलती से फॉरवर्ड हो गया था, बाद में हमको पता पड़ा कि नहीं ऐसा नहीं था। कभी-कभी हमसे भी हो जाती, पर हम लोग को सावधान रहना चाहिए। तो ये हमने बताया था, ये कुल पांच फोटोग्राफ की बात बताई थी। श्री माँ शारदा देवी ने कहा कि ये आधुनिक युग के लोग कितने बुद्धिमान हैं, ईश्वर को भी उन्होंने कैमरा में कैद कर लिया।
ईश्वर के अवतार को। आज तक कोई ईश्वर के किसी अवतार का कैमरे का द्वारा लिए फोटोग्राफ नहीं है। ये एक बहुत बड़ी स्पेशलिटी है। इसीलिए स्वामी विवेकानंद ने कहा, अवतार वरिष्ठ Shri Ramakrishna क्यों कहा, is the latest and the most perfect incarnation of God जिसका कि एक्चुअल कैमरे द्वारा लिया गया फोटोग्राफ उपलब्ध है। एक बहुत बड़ी बात। उसके बाद में और भी कुछ उनके पेंटिंग्स भी ली गई थी, पेंटिंग्स भी बनाई गई थी, स्टैचू भी बनाए गए थे। वहाँ पर ऑस्ट्रिया में, प्राग में एक बहुत ही सुंदर आर्टिस्ट थे, बहुत ही प्रख्यात आर्टिस्ट Franz Dvorak नाम के। तो वो एक बार उनको स्वप्न में किसी संत का दर्शन हुआ। चेहरे से ऐसा लगता था कि एक भारतीय संत हैं। अब वो किसको पूछे, उस समय ऑस्ट्रिया में कोई किस किसको पूछे, वो मन में ही उनको ये सोचने लगे कि कौन ये संत हो सकते हैं, भारतीय संत जिन्होंने मुझे दर्शन दिया। बाद में जब प्रोफेसर मैक्स मुलर की किताब निकली Shri Ramakrishna देव के बारे में, the real Mahatma, life and teachings of Shri Ramakrishna, ये जब मैक्स मुलर की किताब उन्होंने पढ़ी और उसमें उन्होंने फोटोग्राफ देखा Shri Ramakrishna देव का, तब उनको पता पड़ा, अरे मुझे तो Shri Ramakrishna देव के दर्शन हुए। और एक प्रकार से Shri Ramakrishna देव के साथ उनका एक इमोशनल बॉन्डिंग हो गया। अब उन्होंने सोचा कि मैं Shri Ramakrishna देव का बहुत सुंदर portreit् बनाऊंगा, पेंटिंग बनाऊंगा। तो अब इन्होंने कहा कि मुझे ओरिजिनल कैमरा के द्वारा लिए फोटोग्राफ जितने भी हैं वो मिले, उसके बाद मैं बनाऊंगा। तो उन्होंने कॉरस्पॉन्डेंस शुरू किया। तो स्वामी अभेदानंद जी थे अमेरिका में, उनको बोला। स्वामी शारदानंद जी थे इंडिया में, उनको बोला। और इस प्रकार से फोटोग्राफ मंगाए। तो सब फोटोग्राफ आए तो देखा ये तीन ही फोटोग्राफ थे असली में, तो ओरिजिनल जो कैमरा के द्वारा लिए गए। अब मुश्किल कहाँ हुई कि उन्होंने देखा तीनों photographs ये ऐसी अवस्था में जबकि Shri Ramakrishna देव समाधि अवस्था में चले गए। पहले तो समाधि अवस्था में थे ही, ब्रह्म समाज में जब गए थे, कीर्तन कर रहे थे तो अद्भुत समाधि अवस्था में थे, तभी फोटो लिया गया। फिर कैमरा जब स्टूडियो में गए तो स्टूडियो में जब खड़े रहे, तब जब कैमरामैन तैयार कर रहा था सब, तो उनका मन वही उच्च अवस्था में चला गया। उसमें भी आप देखेंगे समाधि अवस्था। और तीसरा नरेंद्रनाथ तो जानबूझ करके उनको भावावस्था में रखा था, क्योंकि वो उन्होंने ना बोल दिया था भवनाथ को कि मैं कैमरा, कैमरा मेरा फोटो न मत लेना, तो उनको भुलावे में डाल करके बातचीत करके उनको समाधि अवस्था में डाल दिया। उसके बाद में फोटो लिया गया राधाकांत के मंदिर में। तो तीनों फोटोग्राफ में श्री रामकृष्ण देव ये समाधि अवस्था में है और उनकी आंखें लगभग बंद है, बहुत कम छोटी सी दिख रही है। इसको ऐसा फोटोग्राफ, इसको ऐसा पेंटिंग बनाना था जिसमें श्री रामकृष्ण देव के चक्षु उनमें खुले हुए हों, खुली आंखों से, खुली आंखों वाला फोटो ये पेंटिंग करना था। ये उनकी चिंता थी। उन्होंने फिर से उनको बोला कि भाई इसमें मेरा फोटो मेरे नहीं चलेगा, आप हमको ऐसा एक फोटो भिजवाइए जिसमें कि श्री रामकृष्ण देव की आंखें खुली हो। तो लोगों ने खोज करके बोला बस यही तीन ही फोटोग्राफ है और कोई फोटोग्राफ है ही नहीं, कैमरे के द्वारा लिया गया। जब दोनों स्वामी जियों से, इंडिया से भी यही बात आई, अमेरिका से भी यही बात आई, अब वो एक बार चिंता में पड़े थे कि कैसे होगा, फोटोग्राफ मिल नहीं रहा है तो मैं कैसे पेंटिंग करूँगा, खुली आंखों वाला पेंटिंग मेरे कैसे श्री रामकृष्ण का मैं करूँगा। ये चिंतामग्न थे। उसी समय क्या देखते हैं, अद्भुत बात, श्री रामकृष्ण देव वहां प्रकट हो गए, खड़े रहे, थोड़ा सा मंद मुस्कुराहट कर रहे हैं और आंखें खुली हुई है, पूरी खुली हुई है। बस तुरंत इसने निकाला अपनी ब्रश वगैरह, पेंटिंग शुरू कर दिया। जब तक कि उसकी पेंटिंग समाप्त नहीं हुई, श्री रामकृष्ण देव वहां खड़े रहे। जैसी पेंटिंग समाप्त हुई, श्री रामकृष्ण देव अंतर्ध्यान हो गए। तो एक दिव्य कृपा के फलस्वरूप एक बहुत ही सुंदर पेंटिंग जगत को फ्रैंक डोरा ने, एक ऑस्ट्रियन डिवोटी ने, ऑस्ट्रियन पेंटर ने, आर्टिस्ट ने हमको दिया है। बहुत ही सुंदर वो पेंटिंग है, मन दे करके, प्राण दे करके उन्होंने बनाया है, जिसके लिए श्री रामकृष्ण देव को दर्शन देना पड़ा दूसरी बार और खड़ा रहना पड़ा इतना घंटा, ताकि उनकी पेंटिंग समाप्त हो जाए। यह उनकी दिव्य कृपा का परिणाम, ऐसा वह फोटो, ऐसा वह पेंटिंग है। मैं एक बार बहुत वर्षों पहले की बात है, कलकत्ता गया था, तो Advait Ashrama वहाँ पर हमारा जो है पब्लिकेशन सेंटर, उसके बुक सेल में कुछ किताबें खरीदने के लिए गया। उसी से मैं वहाँ पर एक अमेरिकन युवती वहाँ पर आई कुछ खरीदने के लिए। उसने कहा मुझे रामकृष्ण देव का फ़ोटो चाहिए। तो उसको कई फ़ोटो बत-, बताए, ब्रह्मचारी उस समय थे, थे देख रहे थे बुक सेल, उन लोगों ने कई फ़ोटो बताए, वो सबको रिजेक्ट करना शुरू किया उसने।
इतने सारे फोटोग्राफ बताए, बोले नहीं मुझे रामकृष्ण का दूसरा वाला फोटो चाहिए। फिर उसने अपने पर्स में से निकाला फोटो, जो जिस प्रकार का उसने एक न्यूज़पेपर का कटिंग निकाला, वो न्यूज़पेपर की कटिंग में उसने इस फोटो देखा था Shri Ramakrishna का, तब से उसकी भावावस्था हो गई थी, तो उसको वही फोटो चाहिए था, वही तब देखा कि कौन सा फोटो था, वही फ्रैंक डोरा वाला पेंटिंग वाला फोटो। तब फिर फ्रैंक डोरा का पेंटिंग वाला फोटो दिया, तब वो बहुत खुश हो गई और लेकर के चली गई। सोचिए क्या Shri Ramakrishna देव की लीला, कहाँ भारत, कहाँ अमेरिका, कहाँ ऑस्ट्रिया। ऑस्ट्रिया का एक पेंटर Shri Ramakrishna देव की दर-, स्वप्न में दर्शन पाता है और एक इंग्लैंड के महान लेखक मैक्स मुलर की किताब को पढ़ करके उनके बारे में जानता है और Shri Ramakrishna देव स्वयं हाजिर होते हैं उनको पेंटिंग कर सके इसलिए। और फिर ये पेंटिंग वाला फोटोग्राफ एक अमेरिकन महिला को अच्छा लगता है। ऐसे तो कितने लोग हैं जिनको वो फोटो बहुत अच्छा लगा। तो इस प्रकार से यह Shri Ramakrishna देव इस प्रकार से कर रहे हैं। ये फ्रैंक डोरा, ये फोटो उन्होंने कौन कब लिया होगा हमें पता नहीं है, पर उनका जन्म अठारह सौ बासठ में हुआ, 1927 में उनकी मृत्यु हुई। पर 1909 में वे स्वामी अभेदानंद जी से मिले थे और उनके पास उन्होंने मंत्र दीक्षा ग्रहण की थी। तो इसका मतलब हम अनुमान कर सकते हैं कि यह जो फोटोग्राफ वगैरह उन्होंने किया होगा 1909 के पहले किया होगा, यह हम एक सेफली प्रिज्यूम कर सकते हैं। उसके बाद में उन्होंने फिर दीक्षा ली होगी स्वामी अभेदानंद जी से। तो ऐसे कुछ कुछ आर्टिस्ट लोग हैं जिन्होंने Shri Ramakrishna के बहुत सुंदर पेंटिंग की। हमारे एक स्वामी जी थे बेलूर मठ में, अभी लगभग 25 साल पहले उनकी महासमाधि हुई। बहुत बार उनको देखा, बहुत बार अच्छा अच्छा संगीत भी जानते थे और आर्टिस्ट थे, बहुत अच्छे आर्टिस्ट थे। वहाँ बेलूर मठ में यदि आप ले देख, दे, यदि कभी आपने प्रसाद लिया होगा तो माँ शारदा का जो फोटोग्राफ है, जहाँ पर माँ शारदा पैर फैला के बैठी जयराम बाटी में, उसके ऊपर से उन्होंने पेंटिंग बनाई थी, बहुत बड़ी पेंटिंग बनाई थी। वो बेलूर मठ में वहाँ पर है। ऐसे कई अच्छे अच्छे बहुत अच्छी अच्छी पेंटिंग उन्होंने Ramakrishna शारदा देवी स्वामी विवेकानंद के बनाई, जो कि इधर उधर है। उनका नाम था शिरीष महाराज, संन्यास नाम अभी मैं भूल रहा हूँ।
और ऐसे ही एक और थे अमेरिकन स्वामी जी, अमेरिका में थे, American born American Swami Tadatmananda ji, उनकी भी पेंटिंग बहुत अद्भुत। Shri Ramakrishna का उन्होंने पेंटिंग किया, ऐसा लग रहा है Shri Ramakrishna देव आपके सामने देख रहे हैं, लाइव है, लाइव फोटोग्राफ आपको लग रहा है। यह सुंदर फोटोग्राफ आपको मिलेगा। तो इस प्रकार से Shri Ramakrishna के फोटोग्राफ पेंटिंग के बारे में बात हुई। अभी स्टैचूज के बारे में, उनकी मूर्तियाँ, तो उनकी मूर्तियों के बारे में वहाँ पर कलकत्ता में अचल कुमार मैत्र नाम के एक भक्त थे। ये करीब 1918 की बात है, 1918। तो उनकी पत्नी वहाँ पर जाया करती थी उद्बोधन में माँ के दर्शन के लिए, और स्वामी शारदानंद जी महाराज से मिला करती थी। तो वो स्वामी शारदानंद जी महाराज को उनने, उन्होंने कहा कि मेरी इच्छा है कि बेलूर मठ में Shri Ramakrishna देव की एक मूर्ति रहे, तो मैं पूरा खर्चा दूंगी। तो स्वामी शारदानंद जी महाराज बात अच्छी लगी, तो उन्होंने अनुमोदन किया। तो उसने वहाँ पर कलकत्ता में एक कोई महाराष्ट्रियन कोई स्कल्पचर था, उसका नाम कर्मकार था। अब वो शिल्पकार को ही कर्म, कर्मकार बोलते होंगे, पता नहीं, जो भी होगा, पर इसमें कर्मकार यही नाम दिया उस शिल्पी का। तो वो भवानीपुर का वो था, कलकत्ता में भवानीपुर एरिया में का था। तो उसको उन्होंने संपर्क किया, तो उसने कहा, तो उसने मोल्ड बनाया। तो पहले मिट्टी का मोल्ड बनता है, बाद में फिर उसमें उससे से स्टैचू बनता है। तो मिट्टी का मोल्ड तैयार हो गया, तो उन्होंने शारदानंद जी महाराज को कहा कि आप उसको पहले अप्रूव कीजिए। तो शारदानंद जी महाराज गए बलराम भवन, जब जहाँ पर के राजा महाराज स्वामी राजा Swami Brahmananda जी महाराज निवास करते थे, और वहाँ पर जा कर के उनको निवेदन किया कि इस प्रकार से एक स्टैचू बन रहा है Shri Ramakrishna देव का, उसका मोल्ड तैयार हुआ है, तो आप यदि आकर के उसको देखें, उसको अप्रूव करें तो अच्छा रहेगा। तो राजा महाराज ने हंसते हुए कहा, शरत, तुम Shri Ramakrishna के किस रूप के स्टैचू की बात कर रहे हो? मैंने Shri Ramakrishna देव इतने सारे भावों में देखा है, कभी समाधि भाव में देखा है, कभी हास्य करते देखा है, कभी बहुत दीर्घकाय उनको देखा है, कभी छोटे काय में, छोटी काया में बैठ देखा है। कितने प्रकार से मैंने Shri Ramakrishna देव को देखा है, तो तुम कौन से रूप की बात कर रहे हो? तो शारदा जी मैंने हाथ जोड़ करके कहा, जिस फोटो के बारे में Shri Ramakrishna देव ने कहा था कि इस घर की, इस फोटो की घर घर पूजा होगी, उसी फोटो, उसी, उसी स्वरूप के स्टैचू को आप अनुमोदन दीजिए।
तब Swami Brahmananda जी बोले ठीक है। तो उसी दिन शाम को फिर दोपहर के बाद ले गए उनको आर्टिस्ट के यहाँ, एक स्कल्पर, स्कल्पर के यहाँ। तो शिल्पकार के यहाँ गए, वो मिट्टी का जो ये बनाया था मोल्ड उसको देखा राजा महाराज Swami Brahmananda जी महाराज ने। फिर उन्होंने कहा कि देखो तुमने ये रामकृष्ण देव को थोड़ा सा झुकता हुआ बताया है, मैंने कभी Shri Ramakrishna देव को कभी ऐसे झुका हुआ बैठा नहीं गया। जब भी बैठते थे एकदम परपेंडिकुलर बैठते थे, उनकी, उनका मेरुदंड ऐसा सीधा रहता था। इलेक्ट्रिसिटी चली गई थी जिसके कारण ये व्यवधान हुआ। बिना लाइट के कुछ नहीं होता है, सब कुछ था, माइक था, लैपटॉप था, इंटरनेट था, सब कुछ था, बिना लाइट के कुछ नहीं। जैसे हमारे देह में सब कुछ होने के बावजूद यदि आत्मा न रहे, प्राण न रहे, तो फिर राम बोलो भाई राम <laughs> स्मशान घाट में ले जाते हैं। तो ये बिना परमात्मा के, इसीलिए Shri Ramakrishna देव ने कहा कि देखो ये सब कुछ ज़ीरो है, परमात्मा को ले लो उसका नंबर एक, उसके बाद में जितना ज़ीरो लगाओ उसका वैल्यू है, और एक निकाल दो परमात्मा सब ज़ीरो है। तो अभी देखा हमने सब कुछ ज़ीरो हो गया, कुछ कम्युनिकेशन नहीं हो पाया इलेक्ट्रिसिटी या जो ईश्वरीय शक्ति इसके बिना। जो हम लोग बता रहे थे कि जो Shri Ramakrishna देव की मूर्ति के बारे में जब वो देखने के लिए गए Swami Brahmananda जी महाराज, तो उन्होंने उस शिल्पकार को यही कहा कि इसमें आप थोड़ा झुका हुआ बताए, तो उन्होंने कहा देखिए हमारा जो साइंस है उसके अनुसार ये है कि कोई आदमी यदि इस प्रकार से इस पोजीशन में बैठता है तो क्रॉस लेग्ड, तो ऑटोमेटिकली उसका जो है उसकी कमर थोड़ी सी सामने की ओर झुक जाती है। तो Swami Brahmananda जी ने महाराज कहा कि बाकी सब लोग का ठीक होगा, वो आपका ठीक ही होगा, वो आपका, पर Shri Ramakrishna देव को हमने अपनी नज़र से कभी इस प्रकार से देखा नहीं। हमने जब भी देखा इसी प्रकार से क्रॉस लेग्ड होते हुए भी उनका जो मेरुदंड था वो सीधा रहता था। उसका कारण ये है कि वे आजानुबाहु थे, उनके बाहु बहुत लंबे थे, घुटने तक उनके बाहु जाते थे, और इसके कारण वो इस प्रकार से बैठने के बावजूद भी वो सीधा बैठ सकते थे। साधारण आदमी के लिए संभव नहीं है, ये तुम्हारी बात सच है। पर Shri Ramakrishna देव अपवाद थे। एक पॉइंट उन्होंने बताया। और दूसरा उन्होंने बताया ये देखो प्रत्येक मनुष्य की जो, के जो उनके जो कान हैं वो आँखों के साथ में उस सीधी रेखा में होते हैं, तो तुमने उसी प्रकार से किया है। पर Shri Ramakrishna देव के कान वो आँखों के रेखा के नीचे थे। ये फोटोग्राफ में जब देखोगे तब पता पड़ेगा। तो इस प्रकार से दो ऑब्जर्वेशन उन्होंने दिए। तो शिल्पकार ने कान पकड़ लिए कि आपका तो अद्भुत यह है, और सभी लोग अद्भुत यह स्वामी अभी ब्रह्मानंद जी महाराज की यह जो इस प्रकार से उनका ऑब्जर्वेशन पर फिदा हो गए। फिर बोले आप एक हफ्ते बाद आइए। एक हफ्ते बाद उन्होंने आके देखा, उन्होंने अप्रूव किया मोल्ड, और बहुत ही सुंदर मूर्ति हुई, बहुत ही सुंदर, सब लोग देख करके प्रसन्न हुए। संगमरमर की मूर्ति थी, परंतु उसमें ऐसा हो गया कि कुछ दाग निकल आए, चेहरे पर भी दाग थे, पूरी मूर्ति में दाग थे, और इसके कारण इसका मन जो था, जो भक्तिमती महिला थी, उनका मन बहुत ख़राब हो गया, अचल कुमार मैत्र की वाइफ। तो क्या करे? तो फिर चित्रकार ने कहा कि इसमें एक ही उपाय है कि उसको पेंट कर दिया जाए पूरे स्टेचू को, पर ये मनःपूत नहीं हुआ। तो इस प्रकार से उनका दिल टूट गया। वो स्टेचू फिर वो कलाकार जो था, चित्र जो स्कल्पटर था, शिल्पकार, उसके यहाँ पर ही रहा, उसके स्टूडियो में ही रहा वो स्टैचू आखिर तक। 1936 में 24 फरवरी को Shri Ramakrishna देव की मंदिर का उद्घाटन हुआ Varanasi में, Advait Ashrama Varanasi में, पूज्य स्वामी विज्ञानानंद जी महाराज Ramakrishna मठ मिशन के चतुर्थ अध्यक्ष के द्वारा हुआ। उस समय फिर इसी मूर्ति को वहाँ पर स्थापना की गई। तो अभी जो मूर्ति है वहाँ Advait Ashrama Varanasi में, ये वही मूर्ति है जिसके लिए Swami Brahmananda जी महाराज ने बहुत अच्छा ऑब्जर्वेशन किया था और इस प्रकार से मूर्ति परफेक्ट बनाई थी। तो ये है जो Shri Ramakrishna देव की मूर्ति के बारे में। और बाद में बेलूर मठ में जो 1937 में जब मंदिर का उद्घाटन स्वामी विज्ञानानंद जी महाराज ने किया, तब वहाँ के लिए जो मूर्ति बनी वो कलकत्ता के शिल्पकार थे गोपेश्वर पाल, और उन्होंने मन प्राण देकर के मूर्ति बनाई। ऐसा कहते हैं कि उसके बाद मूर्ति इतनी सुंदर बनी थी, अद्भुत वह मूर्ति बनी, और उसमें उन्होंने अपना सारा जीवन दे दिया। और सचमुच उसके बाद में बहुत कम समय तक वो जीवित रहे इस पृथ्वी पर। मानो उनका पूरा काम इस प्रकार से हो गया, चाहे हो सकता है या फिर Shri Ramakrishna देव की कृपा हुई हो, उनका दर्शन हुआ हो, जो भी हुआ हो, पर वो अद्भुत, वो दिव्य एक इस प्रकार की मूर्ति जो तैयार हुई वो बेलूर मठ में है। जब 1979 में Rajkot Ramakrishna Ashrama का उद्घाटन हुआ मंदिर का, पूज्य वीरेश्वर जी महाराज के हाथों से समर्पित हुआ। तो इसके लिए ये पूरा प्रोजेक्ट का जो आ, उनका ये मंदिर की निर्माण की योजना, ये सब पूज्य स्वामी आत्मस्थान जी महाराज जो कि रामकृष्ण मठ मिशन के पंद्रहवें अध्यक्ष थे, वह Ramakrishna Ashrama Rajkot के अध्यक्ष थे 66 टू 75, 45 टू 66 थे भूतेशानंद जी महाराज जो कि रामकृष्ण मठ मिशन के बारहवें अध्यक्ष थे, पर ये है पंद्रहवें अध्यक्ष, ये 66 टू 75 तक Ramakrishna Ashrama Rajkot के अध्यक्ष रहे। तो उस समय उनके मन में कल्पना है कि एग्जैक्ट डुप्लीकेट कॉपी Belur Math का उसी प्रकार का मंदिर होना चाहिए, और ठीक ही उसी प्रकार का मंदिर बना है। उसकी, उसके बारे में अभी बोलने का समय नहीं है, पर वह अद्भुत वह मंदिर, उस समय जो स्टैचू बनाया गया वो उसी के जो पाल है, गोपेश्वर पाल के ही फैमिली मेंबर्स, उनके ही वंशज, वही पाल एंड कंपनी से ही स्टेचू बनाया गया, उसी मोल्ड से बनाया गया जिस मोल्ड से Belur Math की मूर्ति बनाई। इसलिए आप देखेंगे कि Ramakrishna Ashrama Rajkot की जो मूर्ति है Shri Ramakrishna की, अद्भुत साम्यता है। केवल मंदिर में साम्यता है ऐसी नहीं, मूर्ति में भी अद्भुत साम्य है, क्योंकि उसके लिए ये शिरीष महाराज जिनकी मैं बात कही और पूज्य आत्मस्थान जी महाराज कलकत्ता में रहते थे उस समय, असिस्टेंट सेक्रेटरी थे, वो बारह बार जाते थे शिल्पकार के यहाँ और पूरा देखते थे कि ठीक से वो मूर्ति हुई। बहुत ही सुंदर मूर्ति हुई है श्री यहाँ पर Ramakrishna Ashrama Rajkot में जो है। कभी आप लोग अभी लॉकडाउन लॉकडाउन वगैरह पूरा हो जाए, ये कोरोना का जो अध्याय पूरा हो जाए, उसके बाद में आप लोग उसकी यात्रा कर सकते हैं। तो बाकी की बातें अभी आज यहाँ पर समाप्त करते हैं। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। श्री रामकृष्णार्पणमस्तु।